कामदिनू लिमिटेट जो है स्टील के सेक्टर में जो है एक वैल लून ग्रूप्स है और वी आर एस्टेबलिज्ट सिंस नैंटीन निटीफाइफ जब से हम लोग एस्टेबलिश हुए हैं हम लोगों का एक ही मकसद था एक ही सपना था हर इनसान को जो जीवन में एक बार घर चाहिए वह घर हम उसको एक अच्छे स्टील से बनाने में मदद कर पाएं और हम पिछले 20 साल से उस में लगातार काम कर रहे हैं स्टील इससे वेरी इंपॉर्टन प्रड़क्ट इन यूर बिडिंग आप एक बार लगा पाएंगे इसकी कॉस्ट बहुत जादा रही है जो सबसे ज़्यादा इग्नॉरेंस का प्रोड़क्ट है तो यह इग्नॉरेंस वाला प्रोड़क्ट नहीं है आप लोग इस पर ध्य है शादी के लिए बहुत अच्छी लड़की ढूंडते हैं लेकिन घर बनाते में जब स्टील ढूंडते हैं तो उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं तो स्टील की च्वाइस करने के टाइम उनको ज्यादा ध्यान देना चाहिए हम लोगों ने पूरे हिंदुस्तान में ल और वेरी इजिली एक सिस्टम के तैत हम लोग जो है अपने कंजूमर्स के पास पहुचाने में एक मदद कर पा रहे हैं समय समय पर हम लोगों ने स्टील के सेक्टर में जो भी इनोवेशन हुआ है वो प्रोड़क्ट मार्केट में लेके आए हैं अगर हमने 95 में पहले अब हमने तीन साल के रिसर्च के बाद ये कामदिनु नेक्स्ट जो है यह डबल रिब इंटर लॉक स्टील है and this is the next generation steel that's that why we are saying is कामदिनू next कामदिनू next double rib है interlock है और इसके अंदर normal steel के मुकावले 2.5 टाइम ज्यादा cement के साथ bond strength है अगर मैं यह कहूँ कि normal steel की जितनी cement के साथ bonding strength है यह उससे धाई गुना ज्यादा है यह आपके घर को धाई गुना strength ज्यादा देता है in the case of earthquake और any natural climates यह धाई गुना ज्यादा मजबूत है आपके घर को सुध्रड़ता देता है इसकी कीमत normal steel से लगबग 2 रुपे किलो ज्यादा है और 2 रुपे किलो मेरे नजर में कुछ भी नहीं है एक घर जिसमें अगर पांस टन चेटन सरीया लगता है टीमटी लगता है और चेटन पे अगर उसने 2 रुपे किलो ज्यादा दिया तो मातर 12,000 रुपे उसके ज्यादा लगे और 12,000 रुपे का मतलब यह है कि जिन्दगी भर का उसका बीमा हो गया है वो बीमा जिसके लिए उसे हर साल प्रीमियम देना है एक बार वो 12,000 रुपे देके या 10,000 रुपे देके या 20,000 रुपे देके वो जिन्दगी भर के लिए अपने घर में चैन से सो सकता है चैन की सांस ले सकता है और जब कभी भी अर्थवकेख हो या कोई ऐसी नेचरल कलमेटीज होगी वो अराम से बगर टेंशन लिए वहां रह सकता है तो मैं अपने आंदरप्रदेश, तेलंग गाना के सभी नागरिकों से, सभी निवासियों से ये आगरे करूँगा जब भी उन्हें स्टील की रिक्वार्मेंट हो वो सबसे अच्छा टीमटी काम दिनू नेक्स्ट जो है जो हम लोग आपके सामने आज लेके आए हैं इसी को खरीदें, इसी को अपने घर में लगाएं और संतोश के साथ शांती के साथ अपने घर में बगर भीमा कराएं रहें ज़्यादा अच्छा रहेगा सारे निवासियों के लिए पूरे तेलगू लोगों के लिए मेरी शुब कामना है मेरा प्यार मैं चाहता हूँ कि सभी लोग अपने अपने परिवार के साथ बहुत सुख से बहुत समर्दी के साथ रहें शुब कामनाओं के साथ सुनील अगरवाल डारेक्टर कामदिनू लिमिटेट जैसा मैंने बताया था कि हमारी मेनिफेक्चरिंग कैपसिटी जो है 4.5 मिलियन टन की आल ओवर इंडिया है जो इस्टॉल कैपसिटी है और लगबग 60 से ज्यादा यूनिट हमारी ओल ओवर इंडिया काम कर रही है लगबग ब्रेंट टन ओवर 8000 करोड रुपे का ब्रेंट टन ओवर है इन माई उपीन एंड स्टील इंडस्ट्री का जो फूचर है वो आगे मुझे अच्छा दिखाई दे रहा है और फूचर में जो मैं एक्सपक्ट कर रहा हूं 6-7% ओवर आल स्टील सेक्टर की ग्रोथ एक्सपक्ट कर रहा हूं और मैं अगर अपने ग्रूप की बात करता हूं तो मैं अपने ग्रूप में 10-12% ग्रोथ एक्सपक्ट करता हूं ग्रोथ इस गुड़ इस राउंड 10% इस लास्ट इयर्स और अभी भी जो ग्रोथ है जो यह प्रोड़क्ट है इस प्रोड़क्ट की ग्रोथ मैं काम दिनू नेक्स्ट इसकी ग्रोथ 50% ते ज़्याद एक्सपक्ट करता हूं फूचर प्लान में पूरे हिंडिया में हम लोग इस प्रोड़क्ट को लांच कर रहे हैं हर गली-गली महले में आर्किटेक्ट्स, मैसंस, डीलर्स सब को इस प्रोड़क्ट के अवेर्नेस करा रहे हैं इसको हर अपने डीलर्स तक पहुचा रहे हैं कंजूमर्स को अवेर्नेस करा रहे हैं और आने वाले टाइम में लगबग जो हैं 5000 से ज्यादा कंजूमर अवेर्नेस प्रोग्राम हम लोग करने जा रहे हैं जिसमें इंजिनियर्स अर्किटेक्ट्चर भी होंगे और सभी जो इस प्रोड़क्ट को यूज करने वाले लोग हैं जो इसको गाइड करने वाले लोग हैं वे सब लोग इनिकलूड होंगे उन सब के साथ अवेर्नेस हमारा पहला पार्ट है और आफ्टर देट इस प्रोड़क्ट की जो रिजल्ट्स हैं जो मार्केट से रिपोर्ट हैं जो लोगों की फीलिंग से कि वाट दे फील इट वाथ इस गूड इस एक्सिलेंट इस नौट बूड वाट वाट इवर्टेवर भी वाटेवर भी तर फीड़ग फ्रम दे कंज विकास हम भी करें और हमारे पूरा देशवासी अपना विकास करें हमारे देश का विकास करें सब के लिए घर और सब के लिए एक घर हो 2022 तक प्रधानमंतर जी ने एक एफोरड़ेबल हाउसिंग स्कीम लॉंच किये हम भी चाहते हो उसमें इतना सहयोग हो पाएग हम करेंग